मैंने पहले ही बताया, बड़ा सरल सा जीवन है ये, इश्क मोहब्बत या वगैरह वगैरह ऐसे शब्द मेरे जीवन में कभी नहीं आए वास्तव में। लेकिन इत्तेफाक की बात ये है, जो मैं आज सुनाऊंगा उसका पहला शब्द इश्क है और दूसरा शब्द मोहब्बत है। सुनिएगा कि इश्क मोहब्बत का मुझे इल्म नहीं, इल्म मतलब जानकारी। इश्क और मोहब्बत का मुझे इल्म नहीं, ये दुनिया को भरम ही तो है। इश्क और मोहब्बत का मुझे इल्म नहीं, ये दुनिया को भरम ही तो है, क्योंकि इश्क और मुश्क छुपाया नहीं छुपते, छुपे हैं मेरे खुदा का कोई करम ही तो है। इसी में आगे दो लाइन कि इश्क और मोहब्बत का मुझे इल्म नहीं, ये दुनिया को भरम ही तो है। इश्क और मुश्क छुपाया नहीं छुपते, छुपे हैं मेरे खुदा का कोई करम ही तो है। और आज ये मैं इश्क इल्ज़ाम पहली बार जीवन में, आज मैं ये इश्क इल्ज़ाम लूँगा सर माथे अपने आप से, कबूल करूँगा मैं कि आज मैं ये इश्क इल्ज़ाम लूँगा सर माथे अपने आप से, क्योंकि ये रासुका में तामीर नहीं है। तो ये आज ये इश्क इल्ज़ाम लूँगा सर माथे अपने आप से, क्योंकि ये रासुका की तामीर नहीं है। और किया है मैंने इश्क खुद चारों पासे अपने माँ बाप से, क्योंकि Mohabbat Sirf Maasuka ki Jagir nahin hai। इसी में एक मतलब हो रहा है, सुनिएगा कि 27 वर्ष का इश्क मेरा किसी को दिखा नहीं। सभी यार दोस्त अब तक कहते तूने कभी कुछ किया ही नहीं। 27 वर्ष का इश्क मेरा किसी को दिखा नहीं, शायद बाजार में जिसमें मोहब्बत के अलावा कुछ बिका नहीं। चलो आज दोनों पर बोला जाए, दो तरह के इश्क, एक मैंने जो किया है और जो सभी करते हैं। चलो आज दोनों पर बोला जाए और चलो आज इन दोनों पर खुल के बोला जाए। मेरा इश्क जरूर जीतेगा ये मुकदमा मोहब्बत, मेरा इश्क जरूर जीतेगा ये मुकदमा मोहब्बत, बशर्ते मेरी मोहब्बत के पन्नों को खुल के खोला जाए। अंतिम दो लाइन, बशर्ते मेरी मोहब्बत के पन्नों को खुल के खोला जाए। और अगर मैं हार भी जाऊं जान की बाजी भी इस मुकदमे में, अगर मैं हार भी जाऊं जान की बाजी भी इस फैसले में, फिर भी मुझे रांझा देवदास नहीं श्रवण ही बोला जाए। ये मैंने तब लिखी थी जब ये कोरोना की वजह से लॉकडाउन हुआ था। लॉकडाउन के बाद जो ये प्रवासी मजदूर नहीं कह सकते हम, हमारे देश के निर्माता ही थे, जो यूपी बिहार हरियाणा से कोई मुंबई को बनाने के लिए निकला था, कोई चंडीगढ़ को बनाने के लिए था, तो वो अपने घर नहीं पहुंच पाए थे। फिर उनको तरह तरह की मदद भी मिली, समाज से मिली, सरकार से मिली, वो कैसे पहुंचे उनके बिहाफ पर मैंने ये कुछ लाइनें लिखी थी कि अगर वो कुछ ऐसा कर लें तो फिर सोचो जरा फिर क्या होगा। सुनिएगा, उस मजदूर के ये बयान थे कि कर आया हूँ सड़कों को भी लाल, पैदल चले थे कोसों कोसों, कि कर आया हूँ सड़कों को भी लाल, सूख गया करता तेरे शहर को गुलजार, सह आया हूँ सितम सारे बीच सड़क पे, अगर उठा लूँ आज मैं भी हथियार, सोच जरा फिर क्या होगा। हर एक मजदूर अगर आज अपनी आवाज़ हथियार के रूप में उठाए जो सड़कों पर चले थे। उसके बाद कि बना तेरी इमारत खुद कंकर बन गया हूं मैं, बना तेरी इमारत खुद कंकर बन गया हूं मैं, तेरी रक्षा में खड़ा एक बंकर बन गया हूं मैं, चुप नहीं मैं है जुबां मुझ में भी, चुप नहीं मैं है जुबां मुझ में भी, आज़ाद नहीं तू है कर्ज तुझ में भी, आज अगर मैं भी बन जाऊं अखबार, सोच जरा फिर क्या होगा। आज अगर बन जाऊं मैं भी अखबार, सोच जरा फिर क्या होगा। चार लाइनें और हैं। ऐसा नहीं है कि मुझे ये इश्क विश्क की बिल्कुल जानकारी नहीं है, थोड़ा बहुत तो अनुभव है मेरा भी। तो मैंने दो लाइनें लिखी थी कि दो शख्स, ज़्यादातर स्टोरी में यही होता है कि बिछड़ जाते हैं फिर मिलते हैं, लाइक this. तो जब दो शख्स एक लंबे अरसे के बाद मिलते हैं तो सुनिएगा किस कदर उन दोनों के अंदर कल्पनाओं के फूल दोबारा फिर खिलते हैं। तो पहला शख्स बोलता है, या फिर ये कह लो लड़का बोलता है, लड़का तो नहीं तब तक आदमी बन गया 10 वर्ष के बाद, वो उसको बोलता है कि अज्ञान था या थी समझ कम। ये उस दौर की कल्पना है जिस दौर में वो साथ पढ़ते थे या साथ रहते थे, कि अज्ञान था या थी समझ कम, तुम तुम रहे और हम रहे हम, लिखना था संग एक पाठ्य हमने, कागज लेकर मैं चला और तुम लेकर चल दिए कलम, अब बताओ मैं क्या करूं। समय बीत जाने के बाद उसके रिप्लाई में, उसके जवाब में वो अपनी कल्पना प्रदर्शित करती है, बोलती है कि मुख सहमति तो थी तेरे मगर, मुख बगैर बोले, वो आपस में कभी बोल नहीं पाए या फिर कह नहीं पाए कि मुख सहमति तो थी तेरे मगर, प्रस्तावना पड़ी होती तुमने अगर, अधूरा न रहता पाठ्य ये, मिल जाती मंजिल से ये डगर, पर अब तुम बताओ मैं भी क्या करूं, अब तुम बताओ मैं भी क्या करूं। उसके जवाब में कि निशब्द प्रस्ताव मेरा तुम तक, निशब्द की बगैर लिखा हुआ, बगैर बोला हुआ, कि निशब्द प्रस्ताव मेरा तुम तक पहुंचा नहीं था क्या तब तक, निशब्द सहमति अगर तू जताती, परिस्थिति यही क्या रहती अब तक। अब तुम बताओ मैं क्या करूं, अब तुम बताओ मैं क्या करूं।
तो उसके जवाब में अंतिम लाइन है ये कि एक अक्षण का जुड़ना तेरा, एक अक्षण का जुड़ना तेरा जिंदगी पर भारी था, पग पग की वैसाखी का ये जीवन तुम बिन एक पग दुश्वारी था। पर अब तुम बताओ मैं क्या करूं, अब तुम बताओ मैं क्या करूं। फर्स्ट टाइम है, पहली बार ही मैंने ऐसे स्टेज मैंने बहुत बार लिया है, लेकिन स्टोरी टेलर या फिर पोइट्री का या शायरी का ऐसा कोई अनुभव नहीं है, क्योंकि मैं पेशे से शिक्षक हूँ और मेरे शब्दों से ये मत समझना कि hindi का शिक्षक हूँ, मैं मैथ का शिक्षक हूँ। हाँ, तो ये अभी जो हालात हैं इस पर नहीं जाएंगे कौन सही है कौन गलत है, लेकिन जो किसान प्रयास कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, उनको लगता है कि ये गलत है। अब उनको समझा के उठाया जाए या उनको मान के उठाया जाए वो सरकार पर निर्भर करता है। समझ जाए वो भी हल है, अगर उनको अपनी मांग मनवा लेते हैं तो वो भी एक सॉल्यूशन होगा। तो उसके लिए मैंने कुछ लाइनें लिखी थी haryanvi में, अक्सर कम ही लिखता हूँ मैं haryanvi में, लेकिन कोशिश करता हूँ कि अपनी बोली में कुछ लिखा जाए। तो उसमें मैंने लिखा था कि पहले क्या होता था, ये खेत जो फसलें दिखती हैं वैसा नहीं था, टिल्ले पड़े थे या फिर जंगल थे। तो बादी हमने जंगल सारे, एक किसान की तरफ से ये आवाज़ है कि बादी हमने जंगल सारे मारा आगे सड़कों की औकात के, बादी हमने जंगल सारे मारा आगे सड़कों की औकात के, माना पशु लिया दिए लाइन में सारे, दिल्ली में लाइन ले की बात के, दिल्ली में तो बहुत जल्दी ले आवांगे। कहा जिन गधियां तो टोपी हमने प्रियाई, जिन गधियां तो टोपी हमने प्रियाई, हमने क्यों कर दिखावागा, जिन गधियां तो टोपी हमने प्रियाई, हमने क्यों कर दिखावागा, और देवा था ना 3 टाइम की रोटी थारी छाती पर चल पाओगा। एक बड़ी पुरानी कहावत है, वही प्रयोग किया है कि मारा पी का दूध हमने म्याऊं, बिल्ली ने कह दे, मारा पी का दूध तू हमने म्याऊं, गूंगा पकावा था ना गाना सुनाऊं, चैन खो के ने दिन रात का जज जाएगा जमींदार को आऊं। समझ जाओ समझा रहा, समझ जाओ समझा रहा, समझाना सीखा यू गांधी था। गांधी अहिंसावादी जो समझाते थे अहिंसा का प्रयोग करते थे कि समझ जाओ समझा रहा, समझाना सीखा यू गांधी था। और तीन कबर औकात से थारी टकराना ठीक नहीं आंधी था, तीन कबर औकात से थारी टकराना ठीक नहीं आंधी था। एक आवाज या CR की, एक आवाज या CR की, थरक जाएगी नीविया सरकार की, चथम रहोगे चम रवांगे इब लड़ाई आर पार की, चथम रहोगे चम रवांगे इब लड़ाई आर पार की। फैसला भी कल होगा, ताज उतरा गद्दी पता दिल्ली में कहना वाला होगा, ताज उतरा गद्दी पर दिल्ली में कहना वाला होगा। नमस्कार सभी को, thank you very much.